हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताएंगे passport size photo kaise banate hai और photo ko kaise print karte hai. तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको Photoshop को ओपन कर लेना है। Photoshop ओपन होने के बाद इसके बाद आपको photo को ओपन करना है। photo को ओपन करने के लिए आपको यहाँ ऊपर फाइल पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ ओपन पे क्लिक करना है। इस तरह से आपका डेस्कटॉप का फाइल यहाँ आ जाएगा। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे माउस से हम, तो आप यहाँ देख सकते हैं, आप यहाँ से जिस photo को ओपन करना चाहते हैं उस photo को माउस से इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद यहाँ ओपन पे क्लिक कर देना है। आपका photo Photoshop में ओपन हो जाएगा। इसके बाद इस photo पे यहाँ से क्लिक करके बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद इसके बाद इस photo को हम जूम कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस photo को passport size photo बनाना है। तो passport size photo बनाने के लिए सबसे पहले इस photo को passport size photo में क्रॉप करना है। तो क्रॉप करने के लिए आपको टूल में जाना है, यहाँ से क्रॉप टूल को सेलेक्ट कर लेना है। क्रॉप टूल सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद यहाँ ऊपर देखेंगे passport size photo का साइज देना रहता है। तो आप यहाँ देख सकते हैं लिखा विथ, विथ के आगे क्लिक करके आपको लिखना है 1.2 इंच आपको लिख देना है। इसके बाद यहाँ देख सकते हैं लिखा हाइट, हाइट के आगे क्लिक करके आपको लिखना है 1.5 इंच। इसके बाद यहाँ देख सकते हैं आगे लिखा है रेजुलेशन, रेजुलेशन के आगे क्लिक करके यहाँ पर भी आपको लिखना है 300। लिखने के बाद इसके बाद माउस का बटन दबा के इस तरह से photo को आपको अच्छे से सेलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ देख सकते हैं। इसको और अच्छे से सेलेक्ट करने के लिए आप अपने कीबोर्ड को एरो की से देख सकते हैं ऊपर नीचे दाएं बाएं इस तरह से आपको अच्छे से इस तरह से photo को सेलेक्ट कर लेना है। photo सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड का इंटर बटन दबा देना है, आपका photo क्रॉप हो जाएगा। क्रॉप करने के बाद इसके बाद photo को आपको जूम कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं photo क्रॉप हो गया है। इसके बाद इस photo को आपको क्लीन करना है। तो photo को क्लीन करने के लिए सबसे पहले आप अपने photo में देखेंगे लाइट कम है या बेसी। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस photo में लाइट कम है। तो लाइट को बढ़ाने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल यम बटन दबाना है। इसके बाद यहाँ बीच में माउस से पकड़ना है। इसके बाद अपने photo के हिसाब से यहाँ से थोड़ा सा लाइट बढ़ा लेना है। तो हम photo पे लाइट बढ़ा लेते हैं। लाइट बढ़ाने के बाद इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद photo का लेवल कर लेना है। लेवल करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल एल बटन दबाना है। इसके बाद माउस से यहाँ क्लिक करके आपको अपने photo को देखकर इस तरह से यहाँ से कम बेसी photo का लेवल कर लेना है।
लेवल करने के बाद इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद हम फोटो को थोड़ा सा क्लीन करेंगे, स्मूथ करेंगे। तो आपको यहाँ माउस से ऊपर जाना है, यहाँ इमेज पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ एडजस्टमेंट पे क्लिक करना है। इसके बाद राइट साइड में इस तरह से आ जाना है। आपको यहाँ सेलेक्टिव कलर पे आपको यहाँ इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा। तो आपको यहाँ माउस से यहाँ पकड़ना है। इसके बाद यहाँ से देख सकते हैं आपको अपने फ़ोटो के हिसाब यहाँ से देख सकते हैं इस तरह से बढ़ा लेना है। आप यहाँ देख सकते हैं। बढ़ाने के बाद इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद इस फोटो को ब्रश से फोटो को साफ करना है। तो ब्रश से फोटो को साफ करने के लिए फिर से आपको टूल में जाना है। यहाँ से आई ड्रापर टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद कहीं गोरे चेहरे पे इस टूल से आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फिर से आपको टूल में जाना है। यहाँ से ब्रश टूल को सेलेक्ट कर लेना है। ब्रश टूल सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद यहाँ ऊपर थोड़ा आपको क्लिक करके यहाँ से सेटिंग कर लेना है ब्रश को। तो इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से माउस से इसको यहाँ से पकड़ना है, स्क्रॉल करना है इस तरह से। आप यहाँ देख सकते हैं बहुत सारा ब्रश है। तो आपको जो भी ब्लर में रहेगा यहाँ से ब्लर वाले ब्रश को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इंटर बटन दबा देना है। इसके बाद यहाँ ऊपर देख सकते हैं लिखा ओपेसिटी, ओपेसिटी 100 है तो 100 रहने दीजिए। इसके बाद यहाँ आगे देख सकते हैं लिखा फलो, फलो 100 है तो यहाँ माउस से सेलेक्ट करके यहाँ 15 या 10 कर लेना है। तो यहाँ हम 10 कर लेते हैं। इसके बाद आपको कीबोर्ड का इंटर बटन दबा देना है। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं जो ब्रश का साइज है आप अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से इस तरह से बड़ा बड़ा कर सकते हैं, इस वाले ब्रैकेट से छोटा कर सकते हैं। तो माउस का बटन दबा के फोटो को आपको क्लीन करना है ब्रश से। आप यहाँ देख सकते हैं फोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। इस तरह से आपको अच्छे से फोटो को ब्रश से क्लीन कर लेना है। तो हम फोटो को क्लीन कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से आपको ब्रश से क्लीन कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो किस तरह से क्लीन हो रहा है। इस तरह से आपको अच्छे से फोटो को क्लीन कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो क्लीन हो गया। इसके बाद आपको अपने फोटो का कलर बैलेंस कर लेना है। फोटो का कलर बैलेंस करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल बी बटन दबाना है। इसके बाद माउस से यहाँ क्लिक करके आपको अपने फोटो को देखकर फोटो का कलर बैलेंस कर लेना है। तो हम फोटो का कलर बैलेंस कर लेते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो का कलर बैलेंस किस तरह से हो रहा है। इस तरह से आपको अच्छे से फोटो का कलर बैलेंस कर लेना है।
इस तरह से आपको अच्छे से फ़ोटो का कलर बैलेंस कर लेना है। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं फ़ोटो क्लीन हो गया। इसके बाद इस फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज करना है। आप यहाँ देख सकते हैं सिंपल बैकग्राउंड है। तो सिंपल बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आपको देख लीजिए फिर से टूल में जाना है। यहाँ से मैजिक टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। मैजिक टूल सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको इस बैकग्राउंड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से सेलेक्ट नहीं हुआ है। तो आपको अपने कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के माउस से यहाँ क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आप पीछे किस कलर का बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं, तो बैकग्राउंड लेने के लिए आपको देख लीजिए यहाँ सेट बैकग्राउंड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसके बाद आप जो भी कलर यहाँ से बैकग्राउंड लेना चाहते हैं आप यहाँ से क्लिक करके बैकग्राउंड को ले सकते हैं। तो मैं यहाँ से कोई एक बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड का डिलीट बटन दबा देना है, फोटो का बैकग्राउंड चेंज हो जाएगा। इसके बाद ये जो सिलेक्शन है, सिलेक्शन को हटा देना है। आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल डी बटन दबा देना है, सिलेक्शन हट जाएगा। इसके बाद हम फोटो को जूम माइनस कर लेते हैं। इसके बाद इस फोटो के चारों तरफ से बॉर्डर लगाना है। तो बॉर्डर लगाने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल ए बटन दबाना है, पूरा फोटो को सेलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ देख सकते हैं पूरा फोटो सेलेक्ट हो गया। फोटो सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद माउस से यहाँ ऊपर जाना है, आपको यहाँ एडिट, एडिट पे क्लिक करना है। इसके बाद नीचे आ जाना है, आपको यहाँ स्ट्रोक पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा, आपको इसको थोड़ा साइड कर देना है। यहाँ आपको कलर पे क्लिक करना है, किस कलर का बॉर्डर लगाना चाहते हैं, तो हम ब्लैक लगाएंगे, तो यहाँ ब्लैक पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ क्लिक करके आप कितना मोटा पतला बॉर्डर को लगाना चाहते हैं, यहाँ से कम बेसी कर लेना है। तो यहाँ से हम तीन पिक्सल को कर लेते हैं, यहाँ से ओके कर देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं फोटो के चारों तरफ से इस तरह से बॉर्डर लग जाएगा। इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं जो सिलेक्शन है, सिलेक्शन को हटा देना है। आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल डी बटन दबा देना, सिलेक्शन हट जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा फोटो बन के रेडी हो गया। इसके बाद इस फोटो को कैसे प्रिंट करेंगे, तो प्रिंट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल एन बटन दबाना है। यहाँ से आपको अपने पेपर साइज को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से ए फोर को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। आप यहाँ देख सकते हैं, इसको हम पकड़ेंगे, यहाँ से थोड़ा साइड में कर देते हैं।
इसके बाद इस फोटो को इस पेज पे लाके मूव कर देना है। मूव करने के लिए आपको टूल में जाना है, यहाँ से मूव टूल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इस फोटो पे क्लिक करके माउस का बटन दबा के लाके इस पेज पे फोटो को लाके छोड़ देना है। इसके बाद इस फोटो को यहाँ कोने में सेट कर देना है, आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद और फोटो बनाने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल शिफ्ट अल्ट बटन दबाना है। इसके बाद इस इमेज को माउस से पकड़ के इस तरह से खींचना है। आप यहाँ देख सकते हैं, इसको हम खींचेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से कॉपी डुप्लीकेट कॉपी बन जाएगा। इसके बाद फिर से खींचना है माउस से पकड़ के, आप यहाँ देख सकते हैं जितना फोटो बनाना चाहते हैं इस तरह से फोटो आप बना सकते हैं। आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल शिफ्ट अल्ट बटन दबा के एक साथ है, आप यहाँ देख सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं ये सिक्स फोटो बन गया। इसके बाद और भी फोटो आप बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। इन सिक्स फोटो को आपको क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का शिफ्ट बटन दबा के इन सिक्स फोटो को आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल ई बटन दबा देना है, फोटो को मर्ज कर लेना है। इसके बाद फिर से आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल शिफ्ट अल्ट बटन एक साथ दबाना है, फिर से इस इमेज को पकड़ के माउस से खींचना है इस तरह से। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से फोटो और भी बन जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं इन फोटो को प्रिंट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड का कंट्रोल पी बटन दबा देना है। आपको यहाँ प्रिंट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ प्रोसेट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ से अपने प्रिंटर को सिलेक्ट कर लेना है जिस प्रिंटर से आप प्रिंट करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ प्रॉपर्टीज पे क्लिक करना है। इसके बाद अपने यहाँ पेपर साइज को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ से स्टैंडर्ड पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको हाई क्वालिटी को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद यहाँ से भी ओके कर देंगे, आपका फोटो बहुत ही आसान तरीके से प्रिंट हो।